नमस्कार आज हम बढ़ने वाले हैं प्रायोगी ज्यामिती अध्याय चार परीचे आपने पिछली कक्षा में त्रिभूज बनाना सीखा था उसे बनाने के लिए हमें तीन बिमाओं का माप या दो कोण और एक बिमा का माप पता होना चाहिए परन्तु चतुर्भूज बनाने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे आप देख सकते हैं कि आयत को हम चार मापों से बना सकते हैं पर इनी चार मापों से हम एक समांतर चतुर्भूज भी बना सकते हैं तो हमें 4 माप से अधिक जानकारी चाहिए. एक त्रिभुज को बनाने के लिए 3 माप परियाब्त है पर चतरभुज के लिए ऐसा नहीं है. हम नीचे याद देख सकते हैं कि हम स्रिफ 4 मापों से एक चतरभुज नहीं बना सकते हैं. विशे आज हम चतरवुज को बनाने के लिए कुछ तरीके जानेंगे जो विभिन सित्यों में काम आएंगे पहला जब हमें चार भुजाएं और एक विकर्ण का माप दिया गया है दूसरा दोनों के विकर्ण और तीन भुजाओं का माप दिया गया है तीसरा दो आस्चन भुजाएं और तीन कोणों का माप दिया गया है तथा चोथा तीन भुजाओं और उनके बीच के दोनों कोणों का माप दिया है आप देख सकते हैं कि हमारे पास हमेशा 5 माप ही होने चाहिए सबसे पहले 4 भुजाएं और एक विकर्ण हमें एक ऐसा चत्र भूज ABCD बनाना है जिसमें AB 4.5 cm है BC 5.5 cm है CD 4 cm है AD 6 cm तथा AC 7 cm है इस प्रश्ट को हल करने के लिए हम सबसे पहले एक कच्छरी आकृति का निर्मान करते हैं जैसे इस चित्र में दिखाया गया है इस तरह के प्रश्ट को हल करने के लिए हम सबसे पहले विघर्ण बनाते हैं इसके बाद हम SSS रचना जो हम कच्छा सासाथ में पढ़ा था से दोनों तरफ त्रिभुज बना लेंगे जैसे यह हमारा विकर्ण है फिर SSS रचना से हमने दोनों तरफ स्त्रिभुज बना लिए हमारे पास अब अपना उत्तर प्राप्थ हो गया है दूसरा जब हमें दोनों विकर्ण और तीन भुजाएं दी गई है हमें एक ऐसे चत्रभुज गोल्ड का निर्मान करना है इस प्रश्ट को हल करने के लिए हम पहले एक कच्ची आकरिती बना लेंगे जैसा इस चित में बनाये गया है कच्ची आकरिती बनाने से हमें एक विचारधारा मिल जाती है अब हम यहां जानेंगे कि इस तरह के प्रश्ट को हल कैसे किया जाए सबसे पहले हम एक विकन को त्रिभूज का आधार मानकर SSH रचना से त्रिभूज बना लेंगे हम यहाँ पर GLD को भी बना सकते थे वर GOL या DOG को नहीं बना सकते हैं क्योंकि हमें GO का माप नहीं पता है जैसे हमने यहाँ पर OLD बनाया है क्योंकि हमें OL, LD तथा DO का माप पता है अब हमारे पास OLD प्राप्त हो गया है जो हमारा आजाजाचरगुज है अब हम LD को आधार मानकर SSH रचना से एक त्रिभूज बना लेंगे LDG अब G और O को जोड़ कर हम हमारा उत्तर प्राप्त कर लेंगे तो चलिए अब तीसरे में बढ़ते है जब हमें दो आसन बुजाएं और तीन कोन दिये गए है चतुर बुज मुर का हमें रचना करना है जिसमें MO 6 cm है OR 4.5 cm है कोन M का माप 7 डिगरी है कोन O का माप 105 डिगरी है तथा कोन R का माप 105 डिगरी है इस प्रश्ट को हल करने के लिए भी हम एक कचियाकरती का निर्मान करेंगे जो इस तरह दिखाई देगी तो चलिए अब या जानते हैं कि इस तरह के प्रश्ट को कैसे हल किया जाए सबसे पहले हम दिए गए दोनों मापों में से किसी भी एक को बनाएंगे जैसे यहाँ पर मैंने R O बनाया है जिसका माप 4 सेंटिमेटर है इसके बाद हम दिए गए माप वाले दूसरी बुजाओं को कोन की मदद से बना लेंगे हमें O M और कोन O का माप पता है अब हम R और M से दिये गए कोनों के माप की सहायता से दो लकीरे बनाएंगे जब तक वो E पर मिलना जाए और इस तरह हमें हमारा उत्तर प्राप्त हो चुका है तो अब चलते हैं आखरी प्रश्ट की तरह जब हमें तीन भुजाओं और उनके बीच के दोनों कोनों का माप दिया गया है हमें एक ऐसे चतुल भुज टू का निर्मान करना है जिसमें T, R 3.5 cm है R, U 3 cm है U, E 4 cm है कोन R का माप 75 डिग्री है तथा कोन U का माप 120 डिग्री है कच्ची आकरिती इस चित्र में दर्शाया गया है तो चलिए अब यहां जानते हैं कि इस तरह के प्रश्ट को हल कैसे किया जाए इस तरह के प्रश्ट करने के लिए हम सबसे पहले बीच वाली बुजा बनाएंगे इस प्रश्ट में हम R, U बनाएंगे इसका माप 3 सेंटीमेटर है अब हम दोनों कोणों R और U पर दिये गई कोणों की माप से लकीरे बनाएंगे अब R को केंद्र मानकर 3.5 त्रिज्या का एक चाप खीचेंगे जो T होगा इसी तरह U को केंद्र मानकर 4 सेंटीमेटर त्रिज्या का एक चाप खीचेंगे जो E होगा अब T और E को जोड़कर हम उत्तर प्राप्त कर लेंगे ध्यान देने वाली कुछ बात है याद है कि हम 5 मापो की बिना कोई भी चतुर्बुच नहीं बना सकते है कभी कभी हो सकता है कि हमें लगे कि प्राप्त में कम माप दिये गए होंगे पर 5 मापो से कम में हम कभी भी एक निश्चित चतुर्बुच नहीं बना सकते है प्राप्त में 5 माप दिये गए होंगे बस हमें यह सोचना होगा कि वा कहां पर दिये गए है जैसे प्रश्ट में बोला जा सकता है कि हमें एक आयत बनाना है जिसके दो भुजाएं 5 सेंटीमीटर और दो भुजाएं 4 सेंटीमीटर की है तो हमें यहाँ ध्यान रखना होगा कि आयत के 4 कोणों का माग 90 डिग्री होता है सारांज आज हमने चतुलभूज बनाना सीखा धन्यवाद